एक महत्वपूर्ण घटना में Pakistan के विदेश मंत्री ने ये स्पष्ट किया है कि जो भारतीय पायलट Wing Commander अभिनंदन, जो Pakistan के हमलावर एफ सोलह विमान को मार गिराने के बाद दुर्घटनाग्रस्त होकर Pak अधिकृत कश्मीर में गिर गए थे, उनको पाकिस्तानी फौज ने अपने कब्जे में लिया है। उस उनके बारे में Pakistan के विदेश मंत्री ने ये स्पष्ट किया कि हम जब हालात सामान्य होंगे तभी उन्हें छोड़ेंगे। वो जनेवा संधि की ढाल बनाकर इसको छो-, उनको छोड़ने की बात कर रहे हैं। ऐसा बहादुर पायलट Wing Commander अभिनंदन का शाबाशी देते हुए प्रधानमंत्री Modi ने कहा,
देश का वीर जवान सीमा पर और सीमा के पार भी अपना पराक्रम दिखा रहा है। पूरा देश आज एक है और हमारे जवानों के साथ खड़ा है। दुनिया हमारे कलेक्टिव will को देख रही है। हमारी सेनाओं के सामर्थ्य पर हमें भरोसा है।
मुझे भारतीय सैनिकों पे गर्व है जो देश में, देश की सीमाओं में और सीमा के पार भी बहादुरी से, अपनी जाबाज बहादुरी से हमारा मस्तक ऊंचा करते हैं, देश की रक्षा करते हैं। पुलवामा हमले के बाद जिस प्रकार से भारत ने Pakistan पे चारों तरफ से घेर लिया है, उससे Pakistan बुरी तरह से बौखलाया हुआ है। भारत के 26 फरवरी को भारत ने ज-, पा-, Pakistan के आतंकी ठिकानों पे जो हमला किया था, उसका जवाब देने का जो असफल प्रयास Pakistan ने किया, उसके तीन मिग, तीन एफ सोलह विमानों ने जो भारत की सीमा का अतिक्रमण करने का दुस्साहस किया, उसमें से एक एफ सोलह विमान को भारत की वायुसेना के मिग विमान ने मार गिराया था। Pakistan कल ही इस घटना का बिल्कुल इस घटना का को नकार रहा था, पर भारत की वायुसेना ने आज इस दुर्घटनाग्रस्त एफ सोलह विमान की तस्वीर जारी कर दी है, जिस तस्वीर में Pakistan के कमांडर इस विमान के मलबे को देख रहे हैं और उसका इंजन का भी जारी किया, तस्वीर जारी की। इस प्रकार से Pakistan के इस तमाम झूठ को भारत ने बेनकाब कर दिया, उसकी तस्वीरें जारी करके। इस घटनाक्रम में Pakistan एक तरफ से बौखलाया हुआ है, उसके विदेश मंत्री ने आज एक बयान जारी करके कहा कि Pakistan पर भारत फिर कर सकता है बड़ा हमला। उसने इस हमले की आशंका जताई कि भारत जल से, थल से और नभ से तीनों तरफ से भी भारत Pakistan पे हमला कर सकता है। इसी पे एहतियात बरतते हुए Pakistan ने अपने सभी वायु सेना अड्डों को व्यावसायिक उड़ानों के लिए प्रतिबंध कर दिया है और वहीं तीनों सेनाओं को सतर्क रहने का आदेश दिया है। दूसरी तरफ भारत की, भारत में रक्षा मंत्री सीतारमन के नेतृत्व में तीनों सेना के अध्यक्ष इस समय रक्षा मंत्रालय में वार्ता जारी है कि किस प्रकार से Pakistan को माकूल जवाब दिया जाएगा। भारत ने जिस प्रकार से 26 फरवरी को Pakistan के आतंकी अड्डों पर हमला किया, भारत ने यह स्पष्ट कर दिया था कि भारत की यह कार्रवाई Pakistan या किसी देश के खिलाफ नहीं है, अपितु यह कार्रवाई जो 26 तारीख की जो कार्रवाई है Pakistan के उस आतंकी संगठन जिसने पुलवामा पे आतंकी हमला करने की जिम्मेदारी ली थी, वो जैश ए मोहम्मद के तमाम 12 अड्डों को भारतीय वायुसेना ने तबाह कर दिया था, उसके खिलाफ है। इस प्रकार से कल भारत, भारत पर Pakistan हमला करने के लिए जो नापाक उसने असफल कोशिश की, वो भारत के सैन्य अड्डों पर हमला करने की कोशिश में आगे बढ़ा था, जो भारत के मुस्तैद वायु सैनिकों ने उसे विफल कर दिया और उनके एक एफ सोलह विमान को मार गिराया। इसी कड़ी में भारत की रक्षा मंत्री जो चीन में रूस और चीन के विदेश मंत्रियों से मिलकर उसे पुलवामा में हुए आतंकी हमले और उसके बाद भारत ने जो Pak अधिकृत कश्मीर में आतंकी जैश ए मोहम्मद के अड्डों को तबाह करने की जो पूरी घटनाक्रम पर उनको विश्वास मिला, उनको विस्तृत से बताया। उसके बाद चीन से लेकर रूस तमाम देशों ने भारत की इस कार्रवाई का समर्थन किया और ये एक बात स्पष्ट की कि कोई भी देश आतंकियों को समर्थन न दे। इसी घटनाक्रम में आज एक महत्वपूर्ण मोड़ तब आया जब फ्रांस, अमेरिका और ब्रिटेन ने संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा समिति में एक प्रस्ताव लाकर जैश ए मोहम्मद और उसके आतंकी सरगना मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी संगठन और अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित करके उसे काली सूची में डालने का जो प्रस्ताव लाया है, उस पर आज सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी देश चीन और रूस सहित फ्रांस, अमेरिका और ब्रिटेन और 10 अस्थायी देश जो इस पे विचार विमर्श करेंगे, इस पे इस प्रस्ताव को पारित करने की कोशिश करें। यह, यह ध्यान रखना जरूरी है कि Pakistan के हमदर्द और संरक्षक बनते हुए चीन ने इस प्रस्ताव को विगत कई बार इस प्रस्ताव को वीटो कर दिया है, उसको पास नहीं होने दिया। आज वो कैसे आगे बढ़ता है, इसी घटनाक्रम में सबसे महत्वपूर्ण पहल यह है कि रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि भारत को सबसे पहले खुद Pakistan को आतंकी देश घोषित करना चाहिए और उसके साथ उससे उसके लिए पूरे विश्व में एक जनमत तैयार करना चाहिए, क्योंकि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद निरंतर Pakistan के आतंकी हमलों से पीड़ित है और उस आतंकी हमलों के बारे में उसने संसद से लेकर संसद बंबई से लेकर उड़ी और पठानकोट के बाद अब पुलवामा में जो आतंकी हमले किए निरंतर भारत के के ऊपर, तो उसके देखते हुए ये आतंकी संगठन जैसे मोहम्मद का मसूद अजहर हो या अन्य आतंकी संगठन हो, वो उनके प्यादे हैं Pakistan के। असली गुनाहगार अगर कोई है तो Pakistan है। सबसे पहले Pakistan को आतंकी देश घोषित करना चाहिए। प्यादों को कितना भी दंड दिया जाए वो तब तक समूल नष्ट नहीं हो सकता है, तब तक भारत में अमन चैन नहीं आ सकता है जब Pakistan अपने आतंकी कलुषित भारत विरोधी मानसिकता को न छोड़े। इसी क्रम में ये भारत को एक और पहल करनी चाहिए कि मसूद को, जो अंतर्राष्ट्रीय पूरा समुदाय इस समय फ्रांस से लेकर ब्रिटेन और अमेरिका, खुद अमेरिका जो पहले Pakistan के सरपरस्त बने हुए थे, आज भारत के साथ बड़ी मजबूती से खड़े हैं। और वो उन्होंने कल Pakistan को एक स्पष्ट शब्दों में अमेरिका ने ये बताया कि जो एफ सोलह विमान आपको ये दिए थे वो आतंक के खिलाफ लड़ने के लिए दिए थे, आतंकियों पे कार्रवाई करने के लिए दिए थे, न किसी अन्य देश पे हमला करने के लिए। तो उसी दबाव के बाद Pakistan इस बात से मुकर रहा है कि हमने एफ सोलह विमानों का कोई प्रयोग नहीं किया। इस हालत में भारत सरकार को अमेरिका की तरह यह निर्णय लेना चाहिए कि आतंकी मसूद हमारा गुनाहगार है, इस पे केवल प्रतिबंध लगाने से काम नहीं चलेगा, इसको आतंकी सूची में डालने से काम नहीं चलेगा, इसके साथ साथ इसको भारत को सौंपना पड़ेगा ताकि भारत अपनी न्यायिक व्यवस्था के अनुसार इसको तमाम आतंकी संगठनों, आतंकी हमलों के गुनाहगार की सजा दे सके। क्योंकि इससे पहले भी Pakistan कई बार शहीद और मसूद पे प्रतिबंध लगाने की बात करता है, उनको प्रतिबंध लगाने के नाम पर, उनको शिकंजे में लेने के नाम पे, नजरबंद करने के नाम पे, उनको ऐस गांव में रख के उन्हें अच्छी सुविधाएं और उन्हें उन्हें एक समाज सेवी, बड़ा समाज सेवी घोषित करके समय समय पर उनको अपने न्यायिक व्यवस्था के द्वारा उन्हें रिहा करता है और सम्मानित करता है और बाद में वो जनता में जाकर भारत के खिलाफ बस विश्व भ्रमण करते हैं और जनता से पैसा इकट्ठा करके कश्मीर में जिहाद के नाम पर, भारत में आतंकी कार्रवाई को बढ़ाने के नाम पे, मुसलमानों के सरपरस्त होने के नाम पे, उनकी रक्षा करने के नाम पे ये जो फंड इकट्ठा करते हैं उसका पूरा प्रयोग भारत में आतंकी कार्रवाइयों पर लगाते हैं। इसलिए भारत को ये पहली मांग करनी पड़ेगी कि मसूद को आतंकी घोषित करने के साथ साथ उसे भारत को सौंपे। जिस प्रकार से अमेरिका ने उस समय अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे जो हमला हुआ था, उस समय अमेरिका ने दो शब्दों में कहा था कि ये जो गुनाहगार हैं इन्होंने अमेरिका पे हमला किया और ये जहां भी रहेगा, जो भी देश इन्हें संरक्षण देगा वो अमेरिका का अमेरिका दुश्मन होगा और ये हमारे गुनाहगार है, इनको हर हाल में सजा हम देंगे। इसी प्रकार से भारत को भी आज कहना चाहिए, मसूद और उनके आतंकी संगठन हमारे गुनाहगार हैं, इसको Pakistan को हर हाल में हमें सौंपना चाहिए। इसी से ही पूरे विश्व बिरादरी में भारत के रणनीतिकारों ने इस बात को आगे ले जाकर न केवल मसूद को अपितु Pakistan को भी आतंकी देश घोषित करके उस पर आर्थिक, सामरिक और राजनीतिक तमाम प्रतिबंध लगा के उसे विश्व बिरादरी से अलग करना चाहिए। वहीं प्रधानमंत्री Narendra Modi ने तीनों सेनाओं को फिर खुली छूट देते हुए देश के युवाओं को आह्वान किया, वो चट्टान की तरह इस निर्णायक क्षण में देश के साथ खड़े रहें, देश की सेनाओं के साथ खड़े रहें। प्रधानमंत्री Modi ने कहा कि मुझे देश की सेनाओं पर गर्व है और हर भारतीय को, समर्पित भारतीय को देश को अस्थिर करने वाली ताकतों के खिलाफ मुंहतोड़ जवाब देने के लिए देश की सेना के साथ खड़ा होना चाहिए, जिससे देश की सेना का मनोबल बढ़े, क्योंकि देश की सेनाएं इस समय भारत को आतंक से तबाह करने में जुटे Pakistan के आतंकी संगठनों को का सर कुचलने में लगी हुई है और Pakistan को इस समय इन आतंकी संगठनों को पे प्रतिबंध लगाकर उन्हें भारत को सौंप देना चाहिए। देश के युवाओं से और राजनीतिक दलों से आह्वान किया कि दलगत राजनीति से ऊपर उठकर राष्ट्र रक्षा में एकजुट होकर देश की सेनाओं के साथ खड़े रहें। हमारी सेनाएं विश्व की सबसे चार मजबूत सेनाओं में से है, बहादुर सेनाओं में है, राष्ट्रभक्त और अनुशासित सेनाओं में है। वो हमारा लड़ाई किसी देश के खिलाफ नहीं है, अपितु तो ये आतंक को फैलाने वाली Pak परस्त आतंकी संगठनों के खिलाफ है। उन संगठनों का जब तक भारत समूल नाश नहीं करेगा ये अभियान जारी रहेगा। और Pakistan अगर अपनी बेहतरी समझता है कि खुद इन आतंकी संगठनों के खिलाफ काम करे और अगर उसमें उसे कुछ कमजोरी महसूस होती है तो भारत उसके साथ चट्टान की तरह खड़ा रहेगा और इन आतंकी संगठनों का सफाया करके ही दम लेगा।